जी हाँ फ्रेंड्स, फॉरेस्ट गार्ड की भर्ती का रिजल्ट जल्द ही आ सकता है, ये कहना है उत्तराखंड अधीनस्थ चयन आयोग का। जैसे कि आप जानते हैं फॉरेस्ट गार्ड की 1218 पदों के लिए फरवरी में एग्ज़ाम हुआ था 16 फरवरी को, लेकिन कुछ सेंटरों में जैसे कि कहना है अधीनस्थ चयन आयोग का कि वो जो नकल हुई थी ब्लूटूथ के माध्यम से, काफ़ी उस पर हंगामा हुआ था, काफ़ी उस पर शोर शराबा भी हुआ, काफ़ी आंदोलन भी हुआ था। वो आंदोलन अब विकराल रूप धारण करता, लेकिन उसके बाद जैसे ही और विकराल पैंडमिक ने हमारा वो ऐसे की तैसे कर दिया। आप जानते ही हैं उसका नाम कोविड नाइन्टीन। तो छोड़िए उसको, बाद में हम निपटेंगे। जो अभी जो लेटेस्ट न्यूज़ निकल के आ रही है ये कि अधीनस्थ अधीनस्थ उत्तराखंड अधीनस्थ चयन सेवा आयोग का एक कहना है कि अगर पुलिस की रिपोर्ट जैसे ही आती है और उसमें ये निकलता है कि कुछ सेंटर को छोड़ के बाकी सेंटरों में नकल नहीं हुई थी, तो अधीनस्थ चयन आयोग 1218 फॉरेस्ट गार्ड के पदों की जो वैकेंसी आई थी, जो एग्ज़ाम हुआ था, उसका रिजल्ट अनाउंस कर सकता है। लेकिन अधीनस्थ चयन आयोग को ये भी ध्यान देना होगा कि ये एग्ज़ाम में पारदर्शिता बनी रहे, क्योंकि अधिकतर एग्ज़ामों में पारदर्शिता आजकल नहीं बन रही है, चाहे वो किसी भी स्टेट की हो, कैसे भी हो। अगर इस तरह से रहा तो फिर कैसे होगा, ठीक है। जैसे कि आपको पता है कि जो फॉरेस्ट गार्ड की भर्ती हुई थी उसमें लिखित परीक्षा जो हुई थी उसमें कुछ सेंटरों में में जो है पेपर लीक हुआ था। जैसे आप देख सकते हैं रुड़की और हरिद्वार के आसपास कुछ सेंटरों में ऐसा हुआ था। लेकिन इसको लेकर जो अधीनस्थ चयन आयोग के अध्यक्ष हैं संतोष, मतलब सचिव हैं संतोष बडोनी ने बताया कि पुलिस रिपोर्ट का अभी उन्हें इंतजार है। पुलिस रिपोर्ट में अगर ये निकलता है कि कुछ एक सेंटरों को छोड़कर बाकी सेंटर में एग्जाम शांतिपूर्ण ढंग से और बहुत अच्छे से हुए थे, तो रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। एक्सपेक्ट उन क्षेत्रों का या फिर उन सेंटरों का रिजल्ट रोक दिया जाएगा जहां पर नकल हुई थी, ठीक है। लेकिन आ, कई जैसे रिपोर्ट्स आई थी और कई मीडिया रिपोर्ट्स आई थी और सोशल मीडिया पे भी ये काफ़ी दिनों तक ये मामला चला था कि बहुत व्यापक स्तर पर ये एक नकल का एक गैंग ही, ये क्या बोलते हैं उसको, नेक्सस चल रहा था, जिसका पर्दाफाश उस दौरान हुआ था। लेकिन पुलिस ने ऐसा मानने से मना कर दिया। उन्होंने कहा था कुछ सेंटरों में ही जो नकल हुई थी उसको रोका गया था, ठीक है। वहाँ पे जैसे कुछ एक सेंटरों पर दोबारा अगर ये कंफर्म हो जाता है पुलिस रिपोर्ट में कि इन इन सेंटरों पर कंफर्म नकल हुई थी, तो वहाँ पर दोबारा परीक्षा का भी विकल्प तलाशा जाएगा, ठीक है। तो ये अभी न्यूज़ खुलकर सामने आ रही है कि अगर फाइनल रिपोर्ट लॉकडाउन के बाद आ जाती है तो आप इंतज़ार करिए, फॉरेस्ट गार्ड की भर्ती का रिजल्ट आपको जल्द से जल्द देखने को मिलेगा।